नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अड्वाइस पाक हिंदी के एक नए वीडियो में कार्निर्वाता कंपनी किया मोटर्स ने अपनी MPB किया कार्निवल की चौथी जनेरेशन का खुलासा कर दिया है आपको बता दें कि किया कार्निवल को कुछ ग्लोबल मारकेट्स में किया सेडोना की नाम से भी जाना जाता है और इसे एक नए प्लाटफॉर्म पर बनाया गया है खास बात यह है कि नए किया कार्निवल अपनी मौजूदा जनेरेशन से करीब 40 mm जादा लंबी और 10 mm जादा चौड़ी है इसके साथ ही नए कार्निवल का वील बेस भी 30 mm तक बढ़ा कर 3090 mm और बूट स्पेस 627 लिटर का कर दिया गया है वहीं इसके रियर सीट को फोल्ड करके इसके बूट स्पेस को 2905 लिटर का किया जा सकता है आपको बता दें कि किया मोटर्स नए कार्निवल को ग्रैंड यूटिलिटी वहिकल के तौर पर पेश करेगी इसके एकस्टीर की बात करें तो इस कार में किया की टाइगर नोस ग्रिल सबसे पहले ध्यान आकरशित करती है इसके अलावा इसकी ग्रिल में डाइमंड मैश पैटन और क्रोम इंसर्ट दिया गया है इसके साथ ही इसमें Slim Headlight Cluster Housing, Stepped LED DRL और पिछले हिस्से में LED Light Bar दी गई है जो की कार की पूरी चोडाई में है इस कार में मौझूदा स्लाइडिंग दोर को रखा गया है लेकिन इसके C Pillar को Redesign किया गया है जानकारी के अनुसार चोथी जनेरेशिन किया कार्निवल को अंतरास्टी बाजार में तीन इंजन विकल्पों के साथ पेश किया जाएगा इसमें पहला 3.5 लिटर GDI V6 पेट्रोल इंजन है जो की 290 बHP की पावर और 355 न्यूटन मीटर का टॉक परदान करता है वहीं दूसरा 3.5 लिटर GDI V6 पेट्रोल इंजन है जो 268 बHP की पावर और 332 न्यूटन मीटर का टॉक परदान करता है इसके तीसरे इंजन की बात करें तो इसमें 2.2 लिटर डीजल इंजन दिया गया है जो की 199 बHP की पावर और 404 न्यूटन मीटर का टॉक परदान करता है सेफटी फीचर्स की बात करें तो इस कार में forward collision avoidance assist, pedestrian and cyclist detection, lane keep assist, intelligent speed limit assist, driver attention warning, smart cruise control, high beam assist, lane following assist और highway driving assist जैसे और भी फीचर्स दिये गए हैं तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आटो जगत से जुड़ी और भी ताजा जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को like, share और subscribe करें और बने रहें ट्वाइस पार्क हिंदी के साथ